जुलाई का महिना इंडियन स्मार्टफून मार्केट के लिए बहुत ही बड़ा होने वाला है क्योंकि बहुत सारे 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 बहुत सार सब सब पहले हम बात करते हैं उन स्मार्टफोन के बारे में जिसका 50-50% chance है कि वो इंडिया में launch हो जुलाई के महने में इन स्मार्टफोन की कोई official confirmation आई नहीं है इनके respective brands से तो हम definitely कहें नहीं सकते हैं ये इंडिया में launch होंगे जुलाई के महने में या नहीं चार स्मार्टफोन से जिसमें हमें डाउट है कि जुलाई के महने में वो इंडिया में launch होंगे या नहीं और वो चार स्मार्टफोन से शाओमी CC series, Vivo iqoo, Asus ROG Phone 2 और Huawei Nova 5 series ये चार स्मार्टफोन से जिसकी कोई official confirmation आई नहीं है इनके brands के तरफ से लेकिन फिर भी इनके बार में मैं आपको बता देता हूँ शाओमी CC9 और CC9E एक ग्लोबल स्मार्टफोन है जो चाइना के launch के बाद बाकी countries में भी available होंगे लेकिन ये कब तक available होगा कोई official confirmation आई नहीं है अब तक शाओमी के तरफ से बाकी countries में भी available होगा लेकिन स्लोली स्लोली Vivo IQ हो सकता है कि July के 3rd week में इंडिया में launch हो जाया लेकिन इसकी भी official confirmation है नहीं अगर आप पो इस फोन के बारे में और भी जादा information चाहिए तो आप हमारा unboxing वीडियो भी देख सकते हैं और यह है हमारा unboxing वीडियो Asus ROG Phone 2 भी launch होने वाला है जुलाई में ही 23rd July को globally लेकिन ये इंडिया में भी 7 में launch होता है या नहीं इसकी कोई official confirmation अब तक आई नहीं है week में लेकिन हो सकता है ये launch हो और हो सकता है ये launch ना भी हो अगर एंडिया में लान्च होता है तो इसका तीन वेरियंट है जो इंडिया में launch होगा वह है Huawei Nova 5, Huawei Nova 5 Pro और Huawei Nova 5i चलिए अब बात करते हैं उन स्मार्टफोन के बारे में जो जुलाई के मेहने में इंडिया में लाँच होने वाले हैं और इन स्मार्टफोन में जो सबसे पहला नाम है वो है Samsung Galaxy A80 Samsung Galaxy A80 इंडिया में लाँच होने वाला था जून के महिने में ही लेकिन यह कुछ प्रोब्लम्स के वैसे डीले हो गया है और यह स्मार्टफोन अब लाँच होगा जुलाई में यह स्मार्टफोन इंडिया में अविलेबल होगा जुलाई के फूर्थ वीक में Samsung Galaxy A80 Samsung का सबसे महेंगा A-Series का स्मार्टफोन है और Samsung का पहला Full View Display स्मार्टफोन है Samsung Galaxy A80 में हमें देखने मिलता है 6.7 इंच का Full HD Plus Super AMOLED डिस्पले 3,700 mAh की बैटरी जो 25W Fast Charge भी सपोर्ट करता है यह स्मार्टफोन चलता है Snapdragon के 730 प्रोसेसर में जो 8GB RAM with 128GB internal storage के साथ आता है Camera Department की बात करें तो उसमें दिया गया है triple camera setup जिसमें है 48MP का main sensor, 8MP का ultra wide angle sensor और DOF 3D sensor और यह camera एक pop-up rotating selfie camera भी है Samsung Galaxy A80 की इंडिया में expected price है 40-45,000 रुपीज हमारे लिस्ट में जो अगला नाम है वो है GeoPhone 3, GeoPhone 3 इंडिया में launch होगा July के 1st half में और यह GeoPhone 3 एक touchscreen Android smartphone होगा जिसमें हमें देखने मिलेगा 5-inch का HD LCD display, 2800 mAh की battery, 1.4 GHz प्रोसेसर with 2GB RAM, 5MP single rear camera और 2MP selfie camera और यह smartphone एक Android Go Edition smartphone होगा और इसके इंडिया में कीमत होगी 4,499 रुपीय है Xiaomi July के 3rd week में इंडिया में अपना एक launch event रखने वाला है जहां वो अपने 3 smartphones को launch करेगा और 3 smartphones है Redmi K20, Redmi K20 Pro और Redmi 7A यह तीनों ही smartphones Chinese market में available है लेकिन यह इंडिया में available होगा July के 3rd week में Redmi K20 Pro एक budget flagship smartphone है जिसमें सारे flagship like feature आपको दिये गया है budget में Redmi K20 Pro में दिया गया है 6.39-inch का Full HD Plus Super AMOLED display, 4000 mAh की battery जो 27W fast charge भी support करता है Redmi K20 Pro चलता है Qualcomm के latest flagship processor Snapdragon 855 पर जो आता है up to 8GB RAM और up to 256GB internal storage के साथ camera department में इसमें दिया गया है triple rare camera जिसमें है 48MP का main sensor, 8MP का telephoto lens और 13MP का ultra wide angle sensor और selfie के लिए 20MP का front facing pop-up selfie camera और यह smartphone जब इंडिया में launch होगा इसकी starting price होगी 25,000 रुपीज और यह perfect killer है OnePlus 7 Pro का और जो Redmi K20 है वो एक downgraded version है Redmi K20 Pro का जिसमें आपको सारे specifications सेम मिलते हैं लेकिन सिर्फ दो ही changes है उसमें आपको Snapdragon 855 के जगा Snapdragon 730 का processor दिया गया है और बैटरी में 27W fast charge के जगा 18W का fast charger दिया गया है और Redmi K20 की starting price होगी इंडिया में लगभग 18,000 के आसपास और Xiaomi ने इंडियन launch event में जो तीसरा phone launch करने वाला है वो है Redmi 7A Redmi 7A एक entry level smartphone है जिसमें दिया गया है 5.45 इंच का HD plus display 4000 mAh की बैटरी जो 10W fast charge भी support करता है यह smartphone चलता है Qualcomm के Snapdragon 439 प्रोसेसर में जिसमें दिया गया है up to 3GB RAM और up to 32GB internal storage और camera department में इसमें दिया गया है 13MP का single rear camera और 5MP का selfie camera Redmi 7A जब इंडिया में launch होगा इसकी starting price होगी 6,000 रुपीज के आसपास अगर आपको Redmi K20 Pro के बारे में और चालना है तो हमारा unboxing वीडियो देखिए और Redmi K20 Pro का giveaway भी चल रहा है हमारे चैनल में जिसमें आप participate भी कर सकते हैं हमारे list में जो अगला नाम है वो है Realme X Realme X तो इंडिया में launch होगा July के second week में लेकिन यह वो Realme X नहीं होगा जो चाइना में launch हुआ है Realme India Realme X में कुछ changes कर रहा है Indian version के लिए और इसे खुद Realme India के head माधव शेट ने confirm किया है और जब भी कोई Chinese smartphone brand Indian variant के लिए changes करते हैं अपने smartphone में तो वो smartphone में कुछ ना कुछ कमी कर देते है अपग्रेट नहीं करते है उसे तो हो सकता है जो variant इंडिया में launch हो Realme X का उसमें हमें कुछ कमी देखने मिले as compared to Chinese variant Realme X एक्मिडेंच smartphone है जिसमें दिया गया है 6.5 inch का full HD plus AMOLED डिस्प्ले 3700 mAh की बैटरी जो 20W fast charge भी support करता है यह smartphone चलता है Snapdragon 710 processor में जिसमें दिया गया है up to 8GB RAM और up to 128GB internal storage camera department में दिया गया है dual rear camera जिसमें है 48MP का main sensor और 5MP का depth sensor और selfie के लिए इसमें दिया गया है 16MP का pop-up selfie camera और Realme X जब इंडिया में launch होगा तो हो सकता है यह 16-18000 के price range में launch हो और Realme X की भी हमने unboxing की है अगर आप Realme X के बारे में भी और जानना चाते हैं तो हमारी unboxing video देखिए और इसकी giveaway भी चल रही है हमारे channel में जिसमें आप participate भी कर सकते हैं और Realme X और Redmi K20 दोनों ही mid-range smartphone है लेकिन दोनों में बहुत फर्क है और price का difference बहुत ही कम है एक या 2000 का difference होगा तो आप कौन सा smartphone लेना चाहेंगे Realme X या Redmi K20 निशे comment में जरूर बताएं और दोनों ही smartphone की giveaway contest में participate जरूर करें जो अगला smartphone है हमारे list में वो है Infinix का एक mid-range smartphone Infinix ने एक teaser launch किया है जिसमें वो बता रहा है कि 11 July को वो अपना एक नया smartphone launch करेगा और बाकि इसकी कोई information अब तक available नहीं है लेकिन यह smartphone हमें देखने मिले बहुत ही अच्छा display बड़ा display और बड़ी battery के साथ हो सकता है यह smartphone आए हमारे list में जो आखरी smartphone है जो जुलाई में launch होने वाला है वो है Vivo Z1 Pro Vivo Z1 Pro एक mid-range smartphone है जिसमें दिया गया है 6.53 इंच का full HD plus punch hole display 5000 mAh की battery जो 18 watt fast charge भी support करता है यह smartphone चलता है Qualcomm के latest mid-range processor snapdragon 712 पर जो आता है up to 8 GB RAM और 128 GB internal storage के साथ camera department में इसमें दिया गया है triple rare camera जिसमें 16 megapixel का main sensor 8 megapixel का ultra wide angle sensor और 2 megapixel का depth sensor और selfie के इसमें दिया गया है 32 megapixel का front facing camera जो एक punch hole display के अंदर है Vivo Z1 Pro जब इंडिया में launch होगा तो यह इंडिया का पहला smartphone होगा जो Qualcomm के 712 processor पे चलेगा और हमने आपको पहले भी बताया है के Vivo Z1 Pro PUBG Mobile Championship का official phone है जिसमें सारे finalists जो होंगे PUBG Mobile Championship के वो Vivo Z1 Pro में ही compete करेंगे और Vivo Z1 Pro की starting price इंडिया में हो सकती है 17-18,000 के आसपास तो बस यही थे हमारे top upcoming smartphones जो जुलाई के महिने में इंडिया में launch होने वाले हैं इन smartphones में से आपको कौन सा smartphone सब साथा पसंद आया है और कौन सा smartphone आप लेना चाहेंगे और किस smartphone के लिए आप wait करना चाहेंगे निचे comment में जरूर बताए और आपके मन में इस वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल या सुझा हो तो इसे comment में जरूर लिखें तो आज की वीडियो में बस इतना ही इस वीडियो को like करे, comment करे, share करे, subscribe करे, गिजमेंडे यूटिव चैनल और हमारे giveaway contest में participate करना मत भूलिए मिलते हैं अगले वीडियो में